नमस्कार दोस्तों इस समय तस्वीरें आप देख रहे हैं करनाल के मेरेट हाईवे से और देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर एक बाइक चालक के साथ किसी का टकराव हो जाता है जिसके बाद आप देख सकते हैं तो फिलाल आप देख सकते हैं बताया जा रहा है कि वह एक व् व्यक्ति को अब यहां से एंबुलेंस में डाल कर लेकर जाए जारा आखिरकार क्या कुछ पूरा मामला है वो भी जानने का प्रयास करेंगे फिलाल आखिरकार किसके साथ चोट हुई किसकी हुई यह क्या हुआ किसका किसका हुआ है किसका हुआ है वैसे कार लगी है किसके तो आप देख सकते हैं बाइक पर सवार थे यूपी के बताए जा रहे हैं और कारवाला मौके से चला जाता है तो जो यूवक सवार थे उन्हें चोट जरूर आई हैं यहां से पुलिस की टीमें अब लजाती हुई नजर आ रही हैं डायल 112 की टीम मौके पर पहुंचाती है ज क्योंकि चोटे काफी हैं चोटे काफी काफी चोट लगी है जी चोट काफी लगी है जी तो चोट काफी लगी है फिलाल यहां पर जो नया बनाया लोगों को पता ही नहीं है जी तो लोगों को पता नहीं है इस तरह से बताया जा रहा है कि यह जो ब्रेकर है वो नया बनाया जिस कारण यहां से हो रहे हैं अब एम्बुलेंस की साहिता से देखिए उन्हें उप्चार के लिए बिजवाया जा रहा है डाल 112 की टीम मौके पर थी और फिलाला पे देखिए किस तरह से अब एम्बुलेंस जो है वो यहां से लेकर जाती हुई तस्वीरों में आपको नज उसने ब्रेकर देखके कि दम ब्रेक लगाई होगी यह पिछे लगे होंगे तो आप देख सकते हैं दो को लगी है बाइक आपको दिखा लेता हूं बाइक आपको आपको पर सवार थे यूप यूपी उन्निस बी 433 बाइक का नंबर है टू और किस तरह से देखिए यह बाइक आगे से शतिक रस्त होती है और फिलाल उन्हें उपचार के लिए जरूर बिजवा दिया गया असपा से लोग जो हैं वो जरूर इकठा हो जाते हैं डायलिक 112 की टीम मोके पर पहुंच जाती है जैसे ही जानका असपा से लोग जरूर इकठा हो जाते हैं डायलिक 112 को सूचना दी जाती है डायलिक 112 की टीम मोके पर पहुंच जाती है उसके बाद उन्हें उपचार के लिए जरूर बिजवा दिया गया है फिलाल यहां से एंबुलेंस पर बताया जा रहा है कि इस पे चार चार लोग सव जाता है वो रुक कर भी नहीं देखता कि जो मोटर साइकल सवार थे वो किस हालात में हैं देख सकते हैं किस तरह से यहासा मेरट रोड पर देखने को मिलता है मेरट रोड जो करनाल से यूपी रोड जा रही है उस रोड पर यहासा देखने को मिलता है फिलाला पर देखिए ब्रेकर नया बना इस तरह से लोग बताते हुए नज़र आ रहे कि इए ब्रेकर जो है वो नया बना है तो आम लोग जो है रोजाना निकलते हैं उन्ने पता है जो काफी दिनों बाध इस रोड पर आ रहे हैं तो उन्ने पता नहीं लगता तो फिलाल आप ये देखिए किस तरह से तमाम लोग जो है वो जरूर इकठा हुए थे जिसकी तस्वीरें आपको दिखाने का परयास जो है वो किया जा रहा है निवेदन आप सभी से करूँगा इस वीडियो को देखने वला इस वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करते रह यहां एक सुबार आपको लाई थे मारे पास कि में ट्रोट कोई सेक्ट्रोपली एक पास अच्चिएंट हो गया है और हम यहां पहुंचे तो दो इंजड आथे बहुत जाद इंजड हुए हो थे बाइक पे देखिया थे और करनार से में असांबली की तरफ जा रहे थे तो अचानक ब्रेक लगने की पचेश है अचानक ब्रेक लगने की पचेश है यह ब्रेकर है यहां पर गाडियों ने ब्रेक लिया हुआ है तो आप देख सकते हैं यह ब्रेकर बना है यहां पर ऐसा बताया जा रहे कि इस ब्रेकर पर जो ब्रेक जो है वो गाड़ी लगा देते जिसके बाद पीछे से मोटर साइकल आ रही थी उनकी ब्रेक नहीं लगती जिसका रण वो जो बाइक है वो गाड़ी के अंदर टकरा ज आती है जिसके बाद उन्हें चोटे जरूर आती है और फिलाल यहां से अब मोटर साइकल को जरूर साइड पर खड़ा करवा दिया गया है यहां पर लगते गाउं में और फिलाल आप देख सकते हैं डायलेक्स वारा की जो टीम है वो यहां से अब जाती हुई जरूर नजर आ आप सभी से नहीं वेतन इस वीडियो को देखने वाला इस वीडियो को शेयर जरूर करते रहें